दोस्तों ये है टाटा की Harrier और वेरिएंट है एक्स टी ए प्लस। इसके जो प्राउड ओनर है आज मुझे मिले और कंप्लीट हमने डिस्कशन किया दो साल के एक्सपीरियंस का। और अगर बात करी जाए करंट रीडिंग्स की तो भैया sixty two sixty four thousand six hundred twenty two जो करंट ओडोमीटर की रीडिंग आप देख सकते हैं। अब भैया पूरा वीडियो नहीं देखना तो डिस्क्रिप्शन में मैंने टाइमलाइंस डाल दी है, पर्टिकुलर पार्ट देखना चाहे तो वहाँ से स्किप करके देख सकते हैं। स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे, मेरा नाम अमन दायल और मेरे साथ आज वैभव भाटी जी। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
नमस्कार जी, नमस्कार।
और आज हम इनसे जानेंगे कि ओवरऑल एक्सपीरियंस अब तक का इनका Harrier के साथ कैसा रहा। तो भाटी साहब, सबसे पहले तो आप ये बताओ कि Harrier को आपने क्यों चूज़ किया?
Harrier को मैंने तीन चार बातों के लिए चूज़ किया। मेरे पास पहले होंडा सिटी थी, वो एक सेडान गाड़ी थी, तो मुझे एक एसयूवी गाड़ी लेनी लेनी थी जो थोड़े से टेढ़े मेढ़े रास्तों में भी चल पाए। तो Harrier के लिए सबसे पहली बात तो इसमें इसकी बिल्ड क्वालिटी बड़ी अच्छी है। दूसरी बात टाटा की गाड़ी है। तीसरी बात इसमें मुझे एसयूवी का एक शौक़ था कि सेडान बहुत दिन चला ली थी। होंडा सिटी तकरीबन मैंने तेरह साल चलाई थी, साढ़े तीन लाख किलोमीटर उसका रन था। वो होंडा सिटी जेड थी।
हम्म।
तो एक एसयूवी के चक्कर में मैंने सोचा कि why not अपनी हिंदुस्तानी गाड़ी ले लें, तो Harrier वाज।
तो इसके अलावा आपने क्या क्या ऑप्शन जो है एक्सप्लोर किए थे?
इसके अलावा उस वक्त मैंने आज से दो साल पहले, दो साल हो गए इस गाड़ी को, उस वक्त मैंने X U V seven hundred चलाई थी, ट्रायल किया था।
मतलब बड़ी हाइक थी उस टाइम सोशल मीडिया पे X V seven hundred.
हाँ, वो X U V seven hundred उस वक्त वेटिंग भी थी उस गाड़ी पे, बट मुझे चला के कुछ खास मज़ा नहीं आया। मुझे वो थोड़ा कॉस्मेटिक सी गाड़ी लगी, बहुत हल्की गाड़ी थी। और जैसे मैंने Harrier, मैंने तकरीबन पाँच बार मैंने शोरूम में जाके उन्हें परेशान किया। शोरूम पे हमारे एक जानकार थे, उन्होंने कहा सर आप पाँच बार आइए या दस बार आइए, आप गाड़ी चला के देखिए, संतुष्टि हो जाए तो गाड़ी लीजिएगा। तो इतनी संतुष्टि हुई कि मैंने Harrier ही ले ली, बुक करवा ली गाड़ी।
ठीक है जी। तो अभी गाड़ी जो है सिक्सटी फोर थाउजेंड अराउंड आपने चलाई है दो साल में।
हाँ जी सर।
तो एक चीज़ होती है कि जब आप गाड़ी लेने से पहले क्या होता है कि एक गाड़ी तो एक प्रोडक्ट है, टाटा बेच रही है उसको, तो ऑलमोस्ट छः सर्विस होगी होंगी इसकी गाड़ी की टेन थाउजेंड के इंटरवल पे।
हम्म हम्म। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो आप दो चीज़ें बताइए। सबसे पहले आप मेरे को ये बताओ कि ओवरऑल एक्सपीरियंस आपका Service center का या टाटा के dealership का, सर्विस का क्या एक्सपीरियंस रहा आपका?
देखिए, सर्विस का एक्सपीरियंस पहले एक साल तो ज़्यादा अच्छा था नहीं।
हम्म
ये 2021 दिसंबर में मैंने गाड़ी ली थी, तो एक साल तो सर्विस फ्री थी, तो एक्सपीरियंस तो ज़्यादा कुछ गाड़ी में चेंज होता है नहीं।
हम्म।
दूसरे साल ये था कि सर्विस का क्वालिटी जो थी वो टाटा का जो मैनेजमेंट है वो बहुत चाहता है आ, कि सर्विस इसकी अच्छी हो और टाटा की गाड़ियों की, मगर जो इनका पहले से चलता आ रहा था डी, dealership, उनको चेंज करने में उन्हें परेशानी आई। तो हाँ, सर्विस में पहले दिक्कतें थी, मगर अब कोई सर्विस में दिक्कत नहीं है।
आप अगर एस्केलेशन कर देते हैं टाटा मैनेजमेंट को कि सर्विसेज अच्छी नहीं हुई हैं तो they take good care of it. तो सर्विसेज अब सेटिस्फैक्ट्री हैं और अभी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट और चाहिए इनको, क्योंकि मैं होंडा का ग्राहक रहा हूँ तो होंडा में जो सर्विस हो, होती थी उसका अलग जवाब था, तो इनको थोड़ा और इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा। मगर पहले से
बेसिकली आफ्टर सर्विस आफ्टर सेल्स जो है उसको भी थोड़ा इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है।
आफ्टर सेल्स भी इनको इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा और जो प्रोसेस है इनके सर्विसेज के वो इम्प्रूवमेंट इनको करना पड़ेगा। और कुल मिला के लीपा पोती से काम नहीं चल चलेगा। जो एक क्वालिटी कस्टमर आ रहा है जो 20 लाख से ऊपर की गाड़ी ले रहा है तो वो कहीं ना कहीं एक बहुत प्रेस्टीजियस एस्टीम कस्टमर है, तो उसके लिए आपको वैसी ही सर्विसेज देनी पड़ेगी।
सर्विसेज़ देनी पड़ेगी।
जी सर।
ठीक है तो सर्विस की अब जब बात चल रही है तो ये सर्विस की कॉस्ट क्या रहती है आपकी एवरेज सर मतलब अगर एक रफली एवरेज अगर बात करें तो?
इसमें जो माइनर सर्विस होती है वो माइनर सर्विस तकरीबन दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में होती है, जो माइनर सर्विसेज है एक साल के बाद।
हम्म हम्म। साल की ईयरली होती है।
हाँ, ईयरली होती है। और उसके बाद जो साठ हज़ार किलोमीटर पर सर्विस होती है वो उसमें पार्ट्स, मेन पार्ट्स चेंज होते हैं, उसमें तकरीबन साठ हज़ार रुपये खर्च हो जाते हैं।
हम्म।
तो साठ हज़ार किलोमीटर पे होगी, फिर वो एक लाख बीस हज़ार पे होगी, फिर एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर पे तीसरी सर्विस होगी। तो वो मेन मेन सर्विसेज हैं, बहुत ही मेन, वो बहुत महंगी पड़ती हैं और वो तकरीबन साठ हज़ार रुपये की सर्विस होती है।
तीसरी सर्विस। तो इतना चलाने के बाद अब अगर गाड़ी को देखो जब देखने जाते हैं पहले इनिशियली तो कुछ कुछ चीज़ें हमें पसंद होती हैं उसकी। कुछ हम आपने बोला जैसे राइड क्वालिटी आपको या जो कंफर्ट था वो बहुत पसंद आया। तो अब दो साल गाड़ी को चला ले तो सबसे गाड़ी का सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है आपको?
गाड़ी की सबसे अच्छी चीज़ है रिलायबिलिटी। ये रिलायबल गाड़ी है, ये कहीं आपको धोखा नहीं देगी। ये गाड़ी ऐसी है कि अगर आप अपने फैमिली के साथ लंबा ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो ये लंबे ट्रिप में आपके साथ रहेगी। रिलायबिलिटी है, सेफ्टी है, सब दूसरी बड़ी बात सेफ्टी। तीसरी बड़ी बात एवरेज अच्छा है डीजल में। तकरीबन मेरे पास ऑटोमेटिक है ये, और ये टॉप से सेकंड मॉडल है ऑटोमेटिक में, जिसमें ये इन्होंने सनरूफ भी दिया हुआ है और ऑटोमेटिक गाड़ी है।
हम्म।
उसके अलावा तो इसमें सब बढ़िया ही है, उसमें कोई नॉर्मल बात है और अच्छी गाड़ी है, रिलायबिलिटी है इसमें मेन।
तो अगर मैं नेगेटिव की बात करूँ या फिर कोई मिस आपको लगा कि यार मेरे को लेते टाइम सोचना चाहिए था या एक फीचर जो इस बीस लाख के सेगमेंट में आपको यूँ लगता है मिसिंग है फीचर या फिर आपको कोई ऐसी चीज़ लगती है जो यार इम्प्रूव की जा सकती है इस गाड़ी में पर्टिकुलर तो वो क्या होगी?
इस गाड़ी में जो एक चीज़ इम्प्रूव की जा सकती है वो ये है कि क्योंकि गाड़ी भारी बहुत है तो मोमेंटम बहुत है इस गाड़ी में।
हम्म।
तो जब आप ब्रेक लगाते हैं तो चाहे अगर आप तेज़ स्पीड पे हो ब्रेक लगा रहे हैं तो ये थोड़ा समय लेती है रुकने में।
हम्म।
क्योंकि गाड़ी इतनी भारी है, मोमेंटम बहुत ज़्यादा है इसका, तो वो ब्रेक्स जो हैं वो इतने शक्तिशाली नहीं है कि इस गाड़ी को रोक लें।
हम्म।
तो आप समझ समझिए बहुत भारी गाड़ी है और ये बिल्कुल बिल्कुल जम के चलती है, बहुत चौड़े इसके Tyres हैं और जब आप ब्रेक लगाते हैं तो बड़े इसको आपको आप ऐसे कैजुअली नहीं चला सकते इसको, ये बहुत ज़िम्मेदारी के साथ चलाने वाली गाड़ी है।
हम्म।
पूरा छोटा हाथी या छोटा ट्रक कह लें आप इसे, वो इसमें हिसाब किताब है।
हम्म।
और कोई अगर ये भगवान ना करे कहीं है तो दूसरे का बुरा हाल होने वाला है।
ठीक है जी, समझ गया कि मतलब जिम्मेवारी गाड़ी चलाने वाले की नहीं है, गाड़ी भी एक जिम्मेवारी है आपकी।
जिम्मेवारी गाड़ी गाड़ी है जी, हैवी गाड़ी है। एक और बात इसमें ऐड करना चाहूँगा कि इसमें एक बस जो ड्राइविंग पोस्चर की दिक्कत आती है वो ये दिक्कत आती है कि जो स्टीयरिंग है जब उसे पकड़ते हैं, क्योंकि मैं यहाँ से पकड़ता हूँ आगे से, तो इसमें रेस्ट नहीं रहता हाथ को, हाथ को रेस्ट नहीं रहता कि वो कहीं रेस्ट कर ले।
हम्म। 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 बस हाथ को कि हम्म।
अगर रेस्ट कर, करेगा तो स्टीयरिंग दूर हो जाएगा, पकड़ में नहीं आएगा।
हम्म।
तो ये ये एक दिक्कत होती है।
ठीक।
तो मुझे लंबी दूरी में यहाँ पे कुशन लगाना होता है, तब जाके मेरा ये हाथ, ये वाला हाथ जो है ये रेस्ट करता है। मैं इस हाथ को होंडा सिटी भी चलाता था तो मैं सिर्फ गियर के लिए यूज़ कर करता था, तो एक हाथ में इसको रेस्ट करना चाहिए।
हम्म।
तो यहाँ सपोर्ट सिस्टम कुछ हाँ थोड़ा सा ऊंचा होना चाहिए था।
ठीक है, वहाँ पे जो बेसिकली सपोर्ट सिस्टम है वो कुछ इस तरीके का होना चाहिए था। हम्म। और ये बताइए आप Longest trip जो है इस गाड़ी का क्या रहा आपके साथ, मतलब कहाँ ड्राइव किया आपने इसको?
Longest trip मेरा यहाँ से भीलवाड़ा का रहा, जो कि तकरीबन साढ़े छः सौ किलोमीटर जाना और साढ़े साढ़े छः सौ किलोमीटर आने का था।
हम्म। हम्म।
तो तेरह सौ किलोमीटर का ये ड्राइव था और लगता ही नहीं कि तेरह सौ किलोमीटर, साढ़े छः सौ किलोमीटर,
बट वन शॉट में आपने कितना ड्राइव किया इसको? मतलब एक शॉट में किया, कितने ब्रेक लगी लगी बीच में, मतलब और एक दिन में आपने कवर कर दिया इसको?
दो ब्रेक लिए हैं। हाँ, यहाँ से जयपुर, जयपुर से अजमेर और अजमेर के साथ सीधे भीलवाड़ा।
हम्म। ठीक है, तो मतलब आप होंडा से एक सेडान आपने चलाई है इतने साल, तेरह साल बहुत लंबा टाइम होता है जनरली गाड़ियों में लोग इतना स्पेंड करते नहीं है, तो उसके कंपैरेटिव में लॉन्ग ड्राइव जब आप इसमें करते हो तो क्या डिफरेंस लगा आपको?
जी जी। ये एक एसयूवी है, ऊंचा इसका इसका जो प्लेसमेंट है वो ऊंचा है, आप ऊंचे बैठे हैं और आपको सब एक बहुत राइड क्वालिटी ठीक है।
हम्म। अच्छा, बेहतरीन। हम्म।
सेडान नीची होती है, ये सेडान जो है उसमें कंट्रोल ज़्यादा है, इसमें कुछ ब्लैक आपका जो ब्लाइंड स्पॉट्स हैं, सेडान में ऐसे ब्लाइंड स्पॉट्स नहीं थे क्योंकि ये ऊंची है इसलिए ब्लाइंड स्पॉट होते हैं, और फॉर्चूनर में भी होते हैं, इसमें भी हैं, एक्सयूवी में भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे जहाँ ये हमारा कैमरा रखा है उसके पीछे जो एक चीज़ है, ये पूरी की पूरी जो फेंडर लाइनिंग है, ये एक ब्लाइंड स्पॉट है।
हम्म।
अगर यहाँ कोई कोई डॉग खड़ा हो या कोई बच्चा खड़ा हो तो आपको दिखेगा नहीं यहाँ से।
दिखेगा नहीं।
तो ये एक ब्लाइंड ब्लाइंड स्पॉट है और ये हर बड़ी गाड़ी का एक ब्लाइंड स्पॉट रहता है।
तो उसके अलावा तो इसमें ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया गाड़ी है।
अच्छा, अब बात कर लेते हैं Mileage की, तो क्या ओवरऑल क्या Mileage मिलती है आपको लॉन्ग और शॉर्ट डिस्टेंस पे क्या मिल रही होती है?
हाँ जी। तो लॉन्ग डिस्टेंस पे जो Mileage होती है एसी के साथ और Automatic कार है तो इसमें गियर्स का तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो अराउंड अराउंड इसमें आपको 18-19 किलोमीटर पर लीटर का Mileage मिल जाता है।
ठीक है जी।
शॉर्ट डिस्टेंसेस पे क्योंकि मैं ग्रेटर नोएडा रहता हूँ खुद और नोएडा आता हूँ तो ये तकरीबन 27 किलोमीटर का डिस्टेंस है और मैं एक्सप्रेस से आता हूँ, उसमें मुझे 16-17 किलोमीटर पर लीटर का Mileage मिल जाता है। और शहर में तो कम देती है। पहाड़ों में एक बार हम गए थे तो वहाँ ग्यारह ग्यारह किलोमीटर पर लीटर वाला एवरेज था, वो वो बहुत कम हो गया था।
हम्म।
Automatic पहाड़ों में बहुत कम देती है।
ठीक है जी। गाड़ी लेने के बाद आपने मॉडिफिकेशंस क्या कुछ करवाई, मॉडिफिकेशन या चेंजेस जो आपको लगे हो इस गाड़ी में, क्या आपने चेंज करवाया है?
मॉडिफिकेशंस बहुत बहुत ही जो मिनिस्कल वाले होते हैं, बहुत ही मिनिमम वाले, वो तो एक तो सीट कवर्स हैं और दूसरा जो ये मैट्स हैं ये डलवाए थे, उसके अलावा कुछ नहीं है।
हम्म। तो ये आपने कम शोरूम से या एजेंसी से वहीं से करवाया था या aftermarket करवाया है कहीं से?
ये aftermarket खरीदे गए थे, नोएडा में ही शॉप्स हैं, वहाँ से खरीदे गए थे।
तो भाटी साहब, इतनी लॉन्ग ड्राइव हुई, ऑलमोस्ट सिक्सटी फोर थाउजेंड ये गाड़ी चली, तो Tyres जो हैं आपने कभी लगा आपको कि ये मतलब जो कंपनी ने, ये कंपनी फिटेड टायर होंगे और कोई चेंज करवाने की रिक्वायरमेंट लगी?
कमरे फिटेड Tyres हैं। नहीं नहीं, अभी सिक्सटी फोर थाउजेंड किलोमीटर चल चुकी है और अभी मुझे ये लगता है कि ये तकरीबन एक लाख किलोमीटर तक टायर जो कंपनी फिटेड हैं वो चल जाएंगे।
हम्म।
टायर डिपेंड करता है कि आप कैसे गाड़ी चलाते हैं, ज़्यादा ब्रेकिंग करते हैं तो घिस जाते हैं या रफ सरफेस पे चलते हैं तो घिस घिस जाते हैं। अब तो हमारे भारत देश की बढ़िया सड़कें हो रही हैं तो कोई ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, टायर कम घिसते हैं।
हम्म। गडकरी साहब ने ये तो कर ही दिया है, पैसा दो मजे लो।
हाँ जी, हाँ जी, गडकरी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया।
हम्म। थैंक यू भाटी साहब आपका हमारे चैनल पे आने के लिए और अपना एक्सपीरियंस जो शेयर करने के लिए। और अगर आपके भी Harrier से रिलेटेड कोई सवाल हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा भाटी भाई से पूछूं और आपके साथ शेयर करूं।
Thank
और सिक्सटी फोर थाउजेंड अभी हुआ है, तो अगर जैसे जैसे गाड़ी चलती जाएगी वैसे वैसे अगर कुछ और हमें अच्छा लगा बुरा लगा तो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, thank you so much आपका भी।
thank you sir, thank you.